उदाहरण आठ। एक आयत की लंबाई उसकी चौड़ाई की दो गुनी से एक सेंटीमीटर अधिक है। यदि आयत का परिमाप 110 सेंटीमीटर है, तब आयत की लंबाई एवं चौड़ाई ज्ञात कीजिए। उदाहरण आठ का हम हल देख रहे हैं। बच्चों देखिए, इस प्रश्न में कहा गया है कि एक आयत की लंबाई उसकी चौड़ाई की दो गुनी से एक सेंटीमीटर अधिक है। यदि आयत का परिमाप 110 सेंटीमीटर है, तब आयत की लंबाई और चौड़ाई हमें ज्ञात करनी है। संबंध दिया हुआ है कि आयत की लंबाई उसकी चौड़ाई की दो गुनी से एक सेंटीमीटर अधिक है। तो यदि हमारे पास चौड़ाई का मान मिल जाए तो हम उसकी लंबाई ज्ञात कर सकते हैं। तो चलिए बच्चों, पहले हम आयत की चौड़ाई को मान लेते हैं। माना कि आयत की चौड़ाई जो है वो W सेंटीमीटर है, ठीक है। तब प्रश्नानुसार क्या होगा? तब प्रश्नानुसार हम क्या ज्ञात कर सकते हैं? आयत की लंबाई। तो आयत की लंबाई उस स्थिति में कितनी होगी? लंबाई बराबर हो जाएगा दो गुणित चौड़ाई धन एक। क्यों? क्योंकि क्या कहा गया था? संबंध दिया गया था कि आयत की जो चौड़ाई है वो W सेंटीमीटर जब हमने लिया तो लंबाई कितनी होनी चाहिए? उसकी चौड़ाई के दो गुने से एक अधिक। तो लंबाई हो गई दो गुणित W धन एक सेंटीमीटर। अब जब हमारे पास आयत की चौड़ाई भी है और लंबाई भी, तो हम उसका परिमाप ज्ञात कर सकते हैं। क्या होता है आयत का परिमाप का सूत्र? हमें पता है कि आयत का परिमाप बराबर होता है दो गुणित लंबाई धन चौड़ाई। और आयत का परिमाप प्रश्न में दिया भी गया है। आयत का परिमाप प्रश्न में दिया गया है 110 सेंटीमीटर। तो हम उसका मान रख दें तो 110 बराबर दो गुणित लंबाई। लंबाई कितनी है? हमने निकाल के रखा हुआ है कि इसकी लंबाई जो है दिए गए आयत की वो है दो डब्लू धन एक है, धन चौड़ाई हो गई डब्लू।
चलिए आगे देखते हैं। हमें जो पद प्राप्त हुआ था वह था आयत का परिमाप 110 सेंटीमीटर और जब हमने उसके सूत्र में मान रखा था तो दो गुणित लंबाई, जो कि हमारी लंबाई थी टू डब्लू प्लस वन, और फिर चौड़ाई को भी उसमें जोड़ना था तो चौड़ाई हो गई डब्लू। अब देखें, इसको हम हल कर लेते हैं। समीकरण को हल करना हमने सीखा है, हम इसे हल करते हैं। पहले हम कोष्टक हल कर लें तो हमें क्या मिलेगा देखिए, दो डब्लू धन एक धन डब्लू, और उसके बाद यहाँ पर समान पद है, इनको हम हल कर सकते हैं। तो हमारे पास ये कितना हो गया, तीन डब्लू धन एक, एक सौ दस हमारे पास यहाँ पर परिमाप के रूप में है, और इसको भी कोष्टक को हल करने से हमें मिलेगा दो गुणित तीन डब्लू धन दो गुणित एक यानी कि दो। पुनः अगला पद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 110 यहाँ पर है और दो यहाँ पर है, तो पक्षांतर करने पर हमें क्या मिल सकता है, 110 ऋण दो और यहाँ हो जाएगा सिक्स डब्लू। चलिए हल को आगे देखते हैं। हमें जो पद प्राप्त हुआ था वह था 110 ऋण दो बराबर छः डब्लू। तो हल करने पर आपने पक्षांतर से प्राप्त किया। पक्षांतर का नियम कैसे आता है? समानता के नियमों के पालन से ही पक्षांतर का नियम आता है। तो आप देखें 110 ऋण दो से क्या मिलेगा, 108 बराबर सिक्स डब्लू, और अब हमें W का यदि मान प्राप्त करना है तो वो हो जाएगा 108 और 6 जो है वो बटे में आ जाएगा। ये भी कैसे आ रहा है? समानता के नियम से। यदि हम यह माने कि दोनों पक्षों में हमने 6 से भाग दिया तो 6 और 6 कट गया और यहाँ मिला है 108 बटे छः। तो आप देखेंगे कि आपको चौड़ाई W का मान जो मिलेगा वो मिलेगा 18, 18 सेंटीमीटर। तो इस प्रकार हमें क्या मिल गया, आयत की चौड़ाई 18 सेंटीमीटर। अब हमें इससे क्या मिलना चाहिए, आयत की लंबाई। तो इसलिए अब आयत की लंबाई हम प्राप्त कर सकते हैं। दिए गए संबंध के कारण हम इसे निकाल पाएंगे कि दो गुणित आयत की चौड़ाई और उसके बाद धन एक, क्योंकि वो उसके दुगुने से एक अधिक है, तो हमें क्या मिलेगा, 36 धन एक बराबर सैंतीस सेंटीमीटर। ये हुआ आयत की लंबाई। तो आयत की लंबाई हो गई सैंतीस सेंटीमीटर और आयत की चौड़ाई हो गई 18 सेंटीमीटर। इस प्रकार आयत की लंबाई और चौड़ाई दोनों हमने ज्ञात कर ली और प्रश्न हल हो गया।